Welcome to the channel students. तो इस वीडियो में हम P block चैप्टर को कम्प्लीटली रिवाइज करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सबसे ज़्यादा एग्जाम में आप लोगों को एमसीक्यूज इसी चैप्टर में से ही पूछे जाएंगे। तो जिस जिस पॉइंट्स में से भी एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं वो सभी पॉइंट्स हमने एक जगह पर सभी को ही कलेक्ट कर लिया है, वो सभी मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। तो आप लोगों ने ध्यान से इस वीडियो को सुनना है और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर जरूर करना है और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो स्टार्ट करते हैं ग्रुप नंबर 15 से। तो सबसे पहले है हमारे पास ग्रुप नंबर 15 में आप लोगों को एलिमेंट्स याद होने चाहिए, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, और ये हैं इन सभी के एटॉमिक नंबर्स। इसकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या रहती है, N S two N P three, P orbital half filled होता है, ये आप लोगों ने याद रख लेना है। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं कि atomic radii and ionic radii down the group जाएंगे तो इंक्रीज होता है, ठीक है, down the group size increase होता है। साइज इंक्रीज होगा तो down the group ionization energy और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दोनों ही डिक्रीज कर जाएंगी, ठीक है, डाउन द ग्रुप जाएंगे तो ये सभी प्रॉपर्टीज आप लोगों ने याद रखनी है। आयनाइजेशन इंथैल्पी और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी साइज इंक्रीज होने के साथ डिक्रीज हो जाती हैं और मेटेलिक करेक्टर साइज इंक्रीज होने के साथ इंक्रीज हो जाता है। मेटेलिक करेक्टर इंक्रीज होता है क्योंकि आयनाइजेशन इंथैल्पी लो हो जाती है। क्लियर है, ये चारों प्रॉपर्टीज आप लोग याद रखिए। और फिर आते हैं मेल्टिंग पॉइंट्स, ठीक है। मेल्टिंग पॉइंट जो है वो that is increases up to the arsenic, arsenic तक पहले इंक्रीज होगा और फिर बाद में, ठीक है, ये इंक्रीज होता है क्योंकि साइज इंक्रीज होता है एटॉमिक, और फिर बाद में ये जो है ये वहां पर डिक्रीज होता है from antimony to the bismuth. ये डिक्रीज क्यों होता है? क्योंकि जो एंड वाले एलिमेंट्स हैं उनमें इनर्ट पेयर इफेक्ट आ जाता है। इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या होता है कि ये जो एस वाले दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं N S two N P three है, ठीक है, ये जो एस वाले दो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्ट नहीं लेते, ठीक है, क्योंकि उनमें उ-, अ, क्योंकि उनमें एफ ऑर्बिटल्स और डी ऑर्बिटल्स भी आ जाते हैं, इसलिए, ठीक है, तो ये यहाँ पर इनर्ट हो जाते हैं, इसको हम बोलते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो ये, अ, तो, अ, जो यहाँ पर एंटीमनी टू बिस्मिथ है वहाँ पर मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज होगा due to the inert pair effect, they can only form the three bonds, uh, three bonds instead of the five bonds. Clear है, ठीक है। तो इसके बाद इनमें आती है कैटिनेशन की प्रॉपर्टी। कैटिनेशन क्या होता है? अपने आप के साथ, अ, मतलब अपने जैसे और एटम्स के साथ बॉन्ड्स बनाना। So this is the property of the self linking, ठीक है। तो फॉस्फोरस की ये टेंडेंसी मैक्सिमम होती है, इसकी ये टेंडेंसी नाइट्रोजन से ज़्यादा होती है। क्यों ज़्यादा होती है? क्योंकि नाइट्रोजन का सिंगल बॉन्ड जो होता है, एन एन का सिंगल बॉन्ड, वो वीक हो जाता है क्योंकि इसका साइज बहुत छोटा है, छोटे साइज के कारण छोटा बॉन्ड बनाता है, तो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स वहाँ पर रिपेल करते हैं एक दूसरे को, जिसके कारण ये बॉन्ड वीक हो जाता है। फॉस्फोरस फॉस्फोरस का सिंगल बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए इसमें इसलिए ही इसमें कैटिनेशन की प्रॉपर्टी ज़्यादा रहती है, ठीक है। तो इसके अलावा क्या है कि नाइट्रोजन जो है वो हमें डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल की फॉर्म में मिलती है, ठीक है, N2 जो कि अनरिएक्टिव होती है, यानी कि इनर्ट गैस होती है एट दी रूम टेम्परेचर। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि नाइट्रोजन और नाइट्रोजन एटम्स में प्रेजेंट होते हैं ट्रिपल बॉन्ड्स जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग होते हैं, उनको ब्रेक करने के लिए काफ़ी एनर्जी चाहिए, ठीक है। ये क्यों हो पाता है, क्योंकि एन एन यानी कि नाइट्रोजन एटम्स आपस में P pi P pi multiple bonds बना सकते हैं, जिसके कारण में इनके बीच सिंगल की बजाय तीन बॉन्ड्स बन जाते हैं, जिनको ब्रेक करना मुश्किल है, इसकी एंथैल्पी काफ़ी हाई हो जाती है, इसलिए N2 gas inert होती है रूम टेम्परेचर पर, ठीक है, ओके। तो और इसके अलावा N2 room temperature पर गैस होती है, सॉलिड नहीं होती, गैस होती है। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि N2 molecules में वीक वैंडरवाल फोर्सेस होती हैं जो इसको गैस ही बना सकती हैं। सॉलिड बनाने के लिए स्ट्रॉन्ग वैंडरवाल फोर्सेस चाहिए। फॉस्फोरस सॉलिड होता है क्योंकि उसमें हमें मिलता है P4 molecule और उनमें स्ट्रॉन्ग जो है वो आपस में इंटरमोलिकुलर फोर्सेस बन जाती हैं, इसलिए वो एक सॉलिड बन जाता है। क्लियर है? तो ये सभी पॉइंट्स याद रखने होंगे आप लोगों को, ठीक है। एक दो बार सुन लीजिए, आपको याद हो जाएंगे अच्छे से, बिल्कुल सिंपल सी बातें हैं ये। क्लियर है? तो आगे चलते हैं। Phosphorus exist as a P four molecule as a solid, ठीक है। Bismuth, bismuth does not form P pi P pi bond. Bismuth में जो मल्टीपल बॉन्ड्स नहीं बन सकते, पी पाई पी पाई मतलब डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड, मतलब मोर देन वन बॉन्ड अगर उसने बनाना हो, मल्टीपल बॉन्डिंग करनी हो, क्योंकि उसके जो ऑर्बिटल्स हैं उसका साइज बहुत ही ज़्यादा होता है, जिसके कारण के वो इफेक्टिवली ओवरलैपिंग उनमें नहीं हो पाती। और आल्सो बिस्मिथ एक मेटेलिक एलिमेंट है तो उसमें मेटेलिक बॉन्ड्स बनते हैं। क्लियर है? ठीक है, मेटेलिक बॉन्ड्स कोवलेंट बॉन्ड से अलग होते हैं। इसके बाद आती है ग्रुप नंबर 15 के एलिमेंट्स की ऑक्सीडेशन स्टेट एंड उनकी कोवलेंसी के बारे में कुछ बातें, ठीक है। तो इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट्स माइनस थ्री से लेकर प्लस फाइव तक शो होती हैं, ठीक है। डाउन द ग्रुप अगर हम जाएंगे तो stability of, stability of the plus five oxidation state decrease करती है, plus three oxidation state increase करती है। मैंने आपको बता दिया था इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण दो इलेक्ट्रॉन इनर्ट हो जाते हैं तो बाकी के कितने बचते हैं, तीन बचते हैं, तो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट की जो स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। Therefore tendency to form the pentahalides decreases down the group, ठीक है। तो पेंटाहलाइड्स की जो है वो टेंडेंसी यहाँ पर डिक्रीज हो जाती है। तो यहाँ पर uh, एक छोटी सी मिस्टेक है, तो यहाँ पर आएगा B I C L five is less stable than the B I C L three ठीक है? तो B I C L three more stable होता है than B I C L five क्योंकि प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्टेबल है। क्लियर है? Compounds in the plus five oxidation state are covalent होते हैं नॉट आयनिक क्योंकि आयंस में प्लस फाइव चार्ज बनाना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है? एंड नाइट्रोजन जो है, ठीक है, इसके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है nitrogen does not have vacant d orbitals इसके अलावा सभी के पास डी ऑर्बिटल्स होते हैं। नाइट्रोजन में टू एस टू पी तक ही फिल होते हैं तो डी ऑर्बिटल्स इसके पास होते ही नहीं, इसलिए इसकी कोवलेंसी मैक्सिमम फोर तक हो सकती है, ठीक है ना। नाइट्रोजन की मैक्सिमम कोवलेंसी फोर हो सकती है, बाकी एलिमेंट्स की हो सकती है फाइव तक हो सकती है। इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बन जाती है, ठीक है, एन टू ओ फाइव में प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट बना सकता है, बट वो फाइव बॉन्ड्स बिल्कुल नहीं बना सकता, मैक्सिमम चार बॉन्ड्स बना सकता है। क्लियर है? ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये आप लोगों ने याद रखनी है। क्लियर है? तो आगे है, इसीलिए ही एन एफ फाइव जैसे कंपाउंड्स बिल्कुल नहीं बनते, एन टू ओ फाइव में प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट बन सकती है। इसके अलावा फॉस्फोरस के ऐसे कंपाउंड भी बन जाते हैं, R three P P double bond O. R यहाँ पर क्या है, R is an alkyl group, ठीक है, मतलब जिसमें उसकी वैलेंसी फाइव शो हो, पाँच बॉन्ड बनाए, वो भी बन जाते हैं, बट नाइट्रोजन में बिल्कुल नहीं बनते, क्योंकि फॉस्फोरस जो है वो P pi D pi bonds बना लेता है, मतलब उसके डी ऑर्बिटल होते हैं, वो डी ऑर्बिटल्स के साथ भी मल्टीपल बॉन्डिंग कर लेता है। नाइट्रोजन के पास तो डी ऑर्बिटल ही नहीं होते, ठीक है। इसके बाद B I C L three is less covalent than the P C L three, ठीक है, क्योंकि बी, जब हम डाउन द ग्रुप जाएँगे साइज इंक्रीज होगा तो मेटेलिक करेक्टर ज़्यादा हो जाएगा, तो इसके कारण ही जो B I C L three is less covalent, मतलब उसमें आयनिक करेक्टर ज़्यादा होगा, P C L three is more covalent, ठीक है, क्लियर है। This is according to the, according to the Fajans rule हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि जो छोटा आयन होता है उसमें कोवलेंट करेक्टर ज़्यादा आ जाता है। क्लियर है, ठीक है, पोलराइजेशन हो जाती है। तो इसके बाद इसके कुछ हाइड्रेट्स बनते हैं, ठीक है, ग्रुप नंबर 15 के जो यहाँ पर हाइड्रेट्स बनते हैं वो हम देखते हैं। ये सभी इसके हाइड्रेट्स बनते हैं, इनके ऑर्डर सब आप लोगों ने याद रखने हैं। सबसे पहले इनकी स्ट्रक्चर कुछ ऐसी होगी, ठीक है, नॉर्मल जो हमारी होती है टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर, उसमें आप लोगों ने एक पोजीशन पर बना देना है लोन पेयर। इसका एंगल जो है वो लोन पेयर होने के कारण नॉर्मल टेट्रा, जो यहाँ पर नॉर्मल टेट्राहेड्रल एंगल होता है उससे छोटा हो जाएगा, यहाँ पर होगा 107.8 डिग्री का एंगल, ठीक है। एंड बॉन्ड एंगल अगर हम इस साइड को मूव करेंगे, यानी कि डाउन द ग्रुप मूव करेंगे, तो बॉन्ड एंगल डिक्रीज होता है, क्योंकि इलेक्ट्रो नेगेटिविटी डिक्रीज हो जाती है एलिमेंट्स की तो क्या होगा कि बॉन्ड पेयर्स दूर चले जाते हैं, तो bond pair shift away from the central atom, जिसके कारण के रिपल्शन है वहाँ पर डिक्रीज होगी और बॉन्ड एंगल डिक्रीज हो जाएगा। क्लियर है? साइज इंक्रीज होगा, बॉन्ड एंगल डिक्रीज हो जाएगा। बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज होती है, इसका भी सेम रीज़न है क्योंकि साइज उनका इंक्रीज हो जाता है, जिसके कारण के इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी उनकी डिक्रीज हो जाती है। सो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग टेंडेंसी भी उनकी डिक्रीज हो जाती है इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करने की, ठीक है। तो इसलिए वहाँ पर क्या है कि जैसे जैसे हम डाउन द ग्रुप जाएँगे तो बेसिक स्ट्रेंथ भी उनकी डिक्रीज हो जाएगी। क्लियर है? ठीक है। तो इनकी थर्मल स्टेबिलिटी भी डिक्रीज होती है डाउन द ग्रुप, मतलब ये वाला लेस स्टेबल है तो अमोनिया इज मोर स्टेबल, ठीक है। This is due to the M H bond strength, मतलब इनका जो हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनता है वो डाउन द ग्रुप जाते जाते वीक हो जाएगा क्योंकि साइज इंक्रीज होगा, ठीक है। इसलिए इसके कारण ही रिड्यूसिंग करेक्टर इंक्रीज होता है, मतलब जो एंड वाले एलिमेंट है वो ईजिली हाइड्रोजन रिलीज कर सकते हैं, इसलिए इसका इसका रिड्यूसिंग करेक्टर ज़्यादा होगा, ठीक है। और इसके अलावा तो अमोनिया का बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है, ठीक है, then the phosphine, क्योंकि अमोनिया में जो है वो यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाते हैं, क्योंकि एन का साइज काफ़ी स्मॉल है और इसलिए उसकी इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी भी हाई है, इसलिए वो हाइड्रोजन बॉन्ड अच्छे से बना सकता है, इसीलिए ही अमोनिया वाटर में भी डिसोल्व की जा सकती है, ठीक है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड बनाने के लिए। अमोनिया की प्रेपरेशन में अगर आप हम लोग यहाँ पर देखते हैं तो हम लोग इसे हैबर्स प्रोसेस के साथ बना सकते हैं। सिंपल रिएक्शन होती है ना, ना हाइड्रोजन गैस की रिएक्शन हाइड्रोजन गैस के साथ करवाई जाती है in the presence of the catalyst iron and the promoter molybdenum. MO क्या है? Molybdenum is a promoter. और high temperature and under the pressure ammonia बन जाती है। ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, इसमें हीट रिलीज होती है, ठीक है। इसके लिए फेवरेबल कंडीशंस आप लोगों को पूछी जाती है। एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो हमें लो टेम्परेचर रखना है, ठीक है। गैसियस रिएक्टेंट्स है तो हमें हाई प्रेशर अप्लाई करना है और साथ में हमें यूज़ क्या करना है, कैटलिस्ट यूज़ करना है। क्लियर है? ठीक है। अमोनिया की कुछ प्रॉपर्टीज, तो अमोनिया को अगर आप लोग वाटर में डिसोल्व करते हैं तो वो अपना एक बेसिक सोल्यूशन बनाता है, क्योंकि अमोनियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है। अमोनिया जो है वो मेटेलिक आयंस के साथ कॉम्प्लेक्सेस बना सकता है, यानी कि ये अपने लोन पेयर को डोनेट कर सकता है और एक्ट कर सकता है एज ए लुईस बेस। जैसे कि copper two positive aqueous solution में अगर हम अमोनिया ऐड करते हैं तो वो एक ब्लू कलर का अमोनिया का कॉम्प्लेक्स बनता है। Therefore ammonia is a good ligand, ठीक है, जो कि अपने लोन पेयर को डोनेट कर कर बॉन्ड बना ले। और ये प्रेसिपिटेशन हो सकती है इसके साथ, अगर हम हैवी मेटल्स को उनके एक्वस सोल्यूशन में से उनके प्रेसिपिटेट्स बनाना चाहें वो भी हम बना सकते हैं। इसकी एग्जांपल है जैसे कि फेरिक क्लोराइड का सोल्यूशन हो, उसमें अगर हम अमोनियम हाइड्रोक्साइड ऐड कर देंगे तो हमें फेरिक हाइड्रोक्साइड के प्रेसिपिटेट्स वहाँ पर मिल जाएँगे, ठीक है।
क्लियर है? तो इसके अलावा इनके कुछ ऑक्साइड्स बनते हैं, ठीक है। ऑक्साइड्स की वैसे तो स्ट्रक्चर्स को जो है वो सिलेबस में से हटा दिया गया है, बट फिर भी आप लोगों ने वहाँ से इनकी जो कुछ स्ट्रक्चर्स के साथ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं वो हम लोग यहाँ पर रीड कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि N2O है, ठीक है, N2O that is the nitrous oxide, ये इसका एक और नाम है that is the laughing gas. इसको बनाने के लिए हम NH4NO3 को हीट करते हैं, याद रखिएगा NH4NO3 है, अगर NO2 होगा तो N2 gas बनेगी, वो भी आप लोगों को पूछा जाता है। तो यहाँ पर N2O gas and the water बन जाता है, ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आता है NO that is the nitric oxide, इसे बनाने के लिए अमोनिया की रिएक्शन करवाते हैं ऑक्सीजन के साथ in the presence of the platinum as a catalyst, और इसे हीट करते हैं, वहाँ से हमें NO gas मिल जाती है। एंड आल्सो जो NO gas है वो हमारे एटमॉस्फेयर में भी बनती है, इसलिए ये ओजोन को भी अफेक्ट करती है, ठीक है, क्योंकि ये वहाँ पर ओजोन के साथ रिएक्ट कर कर उसे O2 में चेंज कर देती है। अब देखिए NO में ओड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ओड इलेक्ट्रॉन मतलब यहाँ पर N and O के आप लोग वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स ऐड कर दें तो 11 इलेक्ट्रॉन्स बनेंगे। जितने भी ओड इलेक्ट्रॉन वाले मॉलिक्यूल्स होंगे वो क्या करते हैं, वो बाद में डाइमराइज हो जाते हैं, मतलब ऐसे दो मॉलिक्यूल आपस में ही जुड़ जाएंगे NO और NO, ताकि उनमें इवन इलेक्ट्रॉन्स हो सकें, ठीक है। फिर ऐसे ही आती है हमारे पास NO2। NO2 का ब्राउन रंग होता है, ये गैस है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है। इसके ब्राउन फ्यूम्स होते हैं, इनकी स्ट्रक्चर्स मैंने बनाई हुई हैं, बट आप उनको स्किप कर दें, स्ट्रक्चर आपको सिलेबस में इस साल रिमूव कर दी गई है, ठीक है। तो NO2 भी एक ओड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल होता है, ये भी बाद में डाइमराइज हो जाता है, ठीक है, क्योंकि इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ओड इलेक्ट्रॉन वाले जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए वो बाद में डाइमराइज हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही अगर हम यहाँ पर बात करें इनके कुछ एसिडिक बिहेवियर की, तो एसिडिक करेक्टर डिक्रीज करता है from N two O three to B two O three, ठीक है, मतलब कि जो ऊपर वाले हैं वो ज़्यादा एसिडिक हैं, जैसे ही हम डाउन the group move करेंगे तो ऑक्साइड्स का जो यहाँ पर एसिडिक करेक्टर वो डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि उनमें मेटेलिक करेक्टर आना शुरू हो जाता है। मेटेलिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं, बेसिक होते हैं, इसलिए down the group acidic character decrease हो जाता है। इसके अलावा एसिड एनहाइड्राइड्स होते हैं, वो ऑक्साइड्स जिनको वाटर में डिसोल्व कर कर हमें एसिड मिल जाए, जैसे N two O three को वाटर में ऐड करेंगे तो एच एन ओ टू हमें एसिड मिल जाएगा, एन टू ओ फाइव को डिसोल्व करेंगे तो हमें H N O three acid मिल जाएगा, that is important. और एन ओ टू को डिसोल्व करेंगे तो हमें दोनों एसिड मिल जाएंगे, so that is therefore N O two is called the mixed anhydride, ठीक है, इससे दो एसिड बनते हैं। क्लियर है? तो ये भी बात आप लोगों ने याद रखनी है। आपको ऐसे पूछा जाएगा कि एच एन ओ थ्री का यहाँ पर एसिड एनहाइड्राइड क्या है, तो आप लोगों ने बता देना है N two O five. Clear है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। इसके अलावा जो यहाँ पर एन एच थ्री की डाइपोल मोमेंट होती है, ठीक है, एन एच थ्री की जो है वो डाइपोल मोमेंट एन एफ थ्री से ज़्यादा होती है, चाहे इन दोनों की स्ट्रक्चर सेम होती है, बट यहाँ पर क्या है कि जो फ्लोरीन है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होती है, ठीक है। तो जो यहाँ पर फ्लोरीन है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, इसके कारण के, अ, डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन फ्लोरीन की ओर हो जाती है, ठीक है। तो लोन पेयर से तो बाहर की ओर ही रहेगी, तो ये सभी ऑपोजिट हैं, तो इसका अप्रोक्सीमेटली आंसर हमें ज़ीरो मिल जाता है। बट एन एच थ्री के केस में एन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, तो सभी डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन एन की ओर रहेंगी, तो वो सभी एड अप होकर हमें ये आंसर दे देंगी, ठीक है। तो एन एच थ्री अमोनिया की डाइपोल मोमेंट ज़्यादा होगी then the N F three, क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लो है, फ्लोरीन की हाई है, ये इसका मेन रीज़न है, ठीक है। तो इसके बाद हमारे पास आती है P C L three and P C L five की स्ट्रक्चर्स, ये भी आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। पी सी एल थ्री की तो सेम है एन सी एल थ्री जैसी, ठीक है, या फिर एन एफ, अ, जो हमारा थ्री था उसके जैसी। पी सी एल फाइव में क्या होता है, ये हमारे पास ज्योमेट्री बनती है, अ, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, ठीक है। ये जो हैं तीन bond, these are all in the same plane and these are called the equatorial bonds, और ये दोनों ऊपर नीचे होंगे, these are called the axial bonds, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो यहाँ पर axial bonds are longer than the than the equatorial bonds, ठीक है। इक्वेटोरियल बॉन्ड्स एक्सियल बॉन्ड से छोटे होते हैं, ठीक है। और पी सी एल फाइव को अगर हम सॉलिड स्टेट में बनाएंगे तो वो अपने ऐसे कुछ आयंस बनाकर वहाँ पर एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। क्लियर है? तो ये बातें आप लोग याद रख सकते हैं। तो आगे चलते हैं, इसमें हम एसिड्स की कुछ बात करते हैं। तो एसिड इंपॉर्टेंट है हमारे पास यहाँ पर H N O three, that is the nitric acid. इसकी सबसे पहले प्रेपरेशन के लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं, सबसे पहले अमोनिया की ऑक्सीडेशन की जाती है in the presence of the platinum and rhodium gauze के अंडर, ठीक है। तो उससे इसकी जब हम करते हैं ऑक्सीडेशन तो हमें एनओ गैस मिलती है ना, नाइट्रिक ऑक्साइड, ठीक है। तो ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, मतलब हमारी मेन रिएक्शन यही होगी, ठीक है। तो इससे जब एनओ बन जाती है वो बाद में ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर कर एनओ टू बना देती है, ब्राउन कलर की गैस। इसको वाटर में डिसोल्व कर लिया जाता है, वहाँ से हमें H N O three acid मिल जाता है। क्लियर है? तो ऐसे हम इसकी प्रेपरेशन कर सकते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं ओस्टवाल्ड्स प्रोसेस। अमोनिया की प्रेपरेशन को बोलते हैं हैबर्स प्रोसेस, ठीक है। क्लियर है? तो अब इसकी कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं, आप लोगों ने सिर्फ प्रोडक्ट याद करने हैं, इस पर बेस्ड एमसीक्यू आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। जिंक की reaction with concentrated H N O three में zinc nitrate and N O two. Same to same copper की रिएक्शन विद with the concentrated H N O three copper nitrate and N O two ठीक है, जो हमारी एन ओ टू गैस है ब्राउन कलर की। जिंक की reaction with dilute H N O three zinc nitrate and साथ में बनेगी एन टू ओ गैस। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपको मिलेगी एन टू ओ गैस, ठीक है। और कॉपर की reaction with dilute H N O three वहाँ पर आपको एन ओ गैस मिलेगी। तो यहीं पर चेंज है मेनली, ये चेंज आप लोगों ने याद रखना है। कंसनट्रेटेड एसिड के केस में सेम प्रोडक्ट मिलते हैं, वो आप लोग याद रख लीजिए। क्लियर है? ठीक है, तो आगे चलते हैं इसका ऑक्सीडेशन एक्शन, ठीक है। तो आयोडीन की ऑक्सीडेशन होकर एच एन ओ थ्री के साथ हमें आयोडिक एसिड और एन ओ टू मिलता है। जब भी हम कहीं पर यूज़ करेंगे, जब भी हम कहीं पर यूज़ करेंगे कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री तो हमें एन ओ टू ही मिलने वाला है। फॉस्फोरस की ऑक्सीडेशन होकर phosphoric acid and N two, carbon की ऑक्सीडेशन होकर कार्बन डाइऑक्साइड एंड NO2, ठीक है। तो रिजल्ट ओनली आप लोग प्रोडक्ट याद कर लें, बैलेंसिंग अगर हो सके तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि रिएक्शन कंप्लीट बिल्कुल नहीं आएगी, उसके आप लोगों को प्रोडक्ट पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे इसमें एक होता है brown ring test for the detection of the nitrate ion, this is very very important, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि हम डिल्यूट फेरस सल्फेट सोल्यूशन जो हमने फ्रेशली प्रिपेयर किया है उसमें हम हमारे एक्वस सोल्यूशन ऑफ सॉल्ट को ऐड करते हैं जिसमें ये वाला आयन हो, उसमें हम ऐड करेंगे concentrated sulphuric acid along the sides of tube. तो क्या होगा कि बीच में एक ब्राउन कलर की रिंग फॉर्मेशन होनी शुरू हो जाएगी। वो रिंग ब्राउन कलर की क्यों फॉर्म होती है, उसमें ये वाला कम्प्लेक्स बनता है। इसका फॉर्मूला याद रखिएगा, ये बहुत बार पूछा जाता है, ब्राउन रिंग का फॉर्मूला ये है, ठीक है। तो ये क्या है, पेंटा एक्वा नाइट्रोसाइल आयरन टू, ठीक है। तो ये बात आप लोगों ने याद रखनी है, क्लियर है। तो इसके अलावा ये कुछ और हमने यहाँ पर स्ट्रक्चर्स बनाई हैं जो कि हमारे एसिड्स के साथ रिलेटेड हैं, ये आप लोगों ने खुद रीड आउट कर लेनी है। ये आप लोग वीडियो को यहाँ पर पॉज कर कर इन्हें रीड कर लें तो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहने वाले हैं, ठीक है, क्लियर है। तो आगे चलते हैं, N2 के बारे में हम कुछ रीड करते हैं, नाइट्रोजन गैस के बारे में। इसकी प्रेपरेशन के लिए हम क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं। इसकी प्रेपरेशन के लिए हम अमोनियम क्लोराइड को सोडियम नाइट्राइट के साथ रिएक्ट कर कर N2 gas बना सकते हैं, वाटर एंड NaCl। दूसरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्शन है कि अमोनियम डाइक्रोमेट को हीट करेंगे तो हमें N2, water and Cr2O3 मिल जाती हैं। और अगर हमें वेरी प्योर बनानी है तो हम बेरियम अजाइड या फिर सोडियम अजाइड को हीट करेंगे तो वहाँ से हमें इनकी जो है वो यहाँ पर थर्मल डिकम्पोजिशन होकर हमें N2 gas मिल जाती है। ये रिएक्शंस भी एग्जाम में बहुत बार ही पूछी जाती हैं, ठीक है, कि वेरी प्योर N2 gas बनानी हो तो इनमें से आ, किस कंपाउंड को डिकम्पोज कर कर बना सकते हैं, बेरियम अजाइड या फिर सोडियम अजाइड को।
सो नाउ अब हम स्टार्ट करते हैं ग्रुप नंबर 16 को। तो ग्रुप नंबर 16 स्टार्ट होता है ऑक्सीजन से। Oxygen, sulphur, selenium, tellurium and polonium, ठीक है। तो ये सभी इसमें एलिमेंट्स होते हैं, आप लोग इनके एटॉमिक नंबर्स को जरूर याद रख लेना। इसकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या रहती है, N S two N P four, P में फोर इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं, ठीक है। तो इनमें भी हमारा सेम रहेगा कि एटॉमिक एंड आयनिक रेडियाई जो इनके ग्रुप नंबर 16 से छोटे होते हैं, ठीक है, स्मॉलर होते हैं, और जो कि इंक्रीजेस डाउन द ग्रुप, वो तो सभी ग्रुप्स में सेम होता है। एंड आयनाइजेशन एनर्जीज जो हैं वो इनकी these are less than the group number 15, ठीक है। एक्सपेक्टेड था कि इनकी जो आयनाइजेशन इंथैल्पीज हैं वो ग्रुप नंबर 16 से ज़्यादा होंगी, बट इनकी आयनाइजेशन एनर्जीज ग्रुप नंबर 16 से लो हो जाती हैं, बिकॉज, अ, ग्रुप नंबर 15 से लो हो जाती हैं बिकॉज ग्रुप नंबर 15 में हाफ फिल्ड ऑर्बिटल्स होते हैं, इसके लिए उनकी जो आयनाइजेशन इंथैल्पी है वो यहाँ पर ग्रुप नंबर 16 से ज़्यादा होती है, ठीक है। सो, सो नाउ इसके अलावा जो ऑक्सीजन है that is the, uh, that is the second most electronegative element, ये हमारे पास सेकंड मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, इससे ऊपर फ्लोरीन होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी के बारे में अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो electron gain enthalpy sulphur to polonium decrease होती है, ठीक है, और ऑक्सीजन की भी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी सल्फर से लो होती है, मतलब कि सल्फर की सबसे ज़्यादा रहेगी। ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी सल्फर से क्यों लो हो जाती है, क्योंकि ऑक्सीजन का साइज बहुत ही छोटा होता है, वेरी स्मॉल साइज है, जिसके कारण के वहाँ पर इनकमिंग इलेक्ट्रॉन जो कि गेन होता है उसको रिपल्शन फील होती है, ठीक है, क्लियर है। तो इसमें भी अगर हम बात करें अबाउट दी कैटिनेशन प्रॉपर्टी, तो इसमें भी सेम चलेगा कि सल्फर की ही कैटिनेशन प्रॉपर्टी जो है वो इस ग्रुप में सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि सल्फर सल्फर के बॉन्ड्स वो स्ट्रॉन्ग बनते हैं, ऑक्सीजन ऑक्सीजन का सिंगल बॉन्ड वीक होता है। तो ये सभी पॉइंट्स आपने सेम एक्सप्लेन कर देने हैं कि ऑक्सीजन एक गैस होती है और ऑक्सीजन में P pi P pi bonds बनते हैं, जैसे हमने एन टू में एक्सप्लेन किया था, वैसे ही सिमिलरली आप लोग ओ टू में भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, बट यहाँ पर ऑक्सीजन ऑक्सीजन में बनेंगे डबल बॉन्ड, और जैसे कि वहाँ पर फॉस्फोरस में पी फोर बनता है, ऐसे ही हमारे पास सल्फर में एस एट बनता है, ठीक है। तो एस एट जो रिंग बनती है सल्फर की, उसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, that is called the puckered ring structure. ऐसी ही सेम जो है वो, अ, सेलेरियम की भी बन जाती है, ठीक है, रिंग। क्लियर है। तो सल्फर एक सॉलिड होता है, ऑक्सीजन एक गैस होती है, रीजंस आपके जो ग्रुप नंबर 15 वाले सेम चलेंगे यहाँ पर। क्लियर है। तो आगे चलते हैं। इसके बाद है ऑक्सीडेशन स्टेट्स, जो ग्रुप नंबर 16 में कौन-कौन सी शो होती हैं, minus two, minus one and plus two and zero भी शो हो सकती है, ठीक है। तो अगर हम ऑक्सीजन की बात करें तो ये मेनली माइनस टू ही शो करती है। इसके अलावा जब कभी ऑक्सीजन ऑक्सीजन में सिंगल बॉन्ड बन जाए, यानी कि हमारे पास कंपाउंड्स हों that is the peroxides, तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बन जाती है माइनस वन, वो एच टू ओ टू में होती है। इसकी प्लस टू बनती है सिर्फ जब ये फ्लोरीन के साथ ज्वाइन होता है, फ्लोरीन के साथ ही इसकी पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट बन सकती है, ठीक है। और ज़ीरो बनती है जो इसकी एलिमेंट्री स्टेट है oxygen gas and ozone gas में। क्लियर है। और tendency to show the minus two oxidation state decreases down the group, ठीक है, डाउन द ग्रुप ये टेंडेंसी डिक्रीज हो जाती है क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज हो जाती है इसलिए, ठीक है। और जो हमारी सल्फर है उसके पास डी ऑर्बिटल्स भी होते हैं, इसलिए वो इसके अलावा प्लस में भी बहुत सारी ऑक्सीडेशन स्टेट जैसे कि plus two, plus four, plus six तक शो करती है, ठीक है, क्योंकि उसके पास डी ऑर्बिटल्स होते हैं, ऑक्सीजन के पास डी ऑर्बिटल्स नहीं होते, ठीक है। ग्रुप नंबर 16 के, के भी कुछ हाइड्राइड्स बनते हैं that are very very important, जैसे कि H two O, H two S, H two S C, H two T E. इसकी स्ट्रक्चर जैसे कि वाटर की स्ट्रक्चर आप लोग याद रख लें, इसका बॉन्ड एंगल भी नॉर्मल टेट्राहेड्रल एंगल से छोटा रहता है due to the two lone pairs present, ठीक है, इसलिए। और इसमें भी बॉन्ड एंगल डिक्रीज करता है down the group, same reason के bond pair moves away from the central atom, therefore bond angle decreases, ठीक है। और इनका एसिडिक करेक्टर इंक्रीज हो जाता है क्योंकि हाइड्रोजन जो एंड वाला है उसका बॉन्ड वीक होगा due to the more size, तो उसका हाइड्रोजन ईजिली रिलीज हो सकता है, देयरफॉर एसिडिक करेक्टर और रिड्यूसिंग करेक्टर इनका इंक्रीज होता है, दोनों का सेम रीजन है। M H bond dissociation energy, वो वीक बॉन्ड होता है, जल्दी ब्रेक हो जाता है, इसलिए ये ज़्यादा एसिडिक होगा और ज़्यादा रिड्यूसिंग पावर होगी, इसकी थर्मल स्टेबिलिटी लो होगी, सो थर्मल स्टेबिलिटी डिक्रीजेस। तो यही चार पांच प्रॉपर्टीज़ हम सभी हाइड्राइड्स में एक्सप्लेन करने वाले हैं, तो इनके रीजन सेम होते हैं, तो प्लीज़ इनको अच्छे से याद कर लीजिए, this is very very important point. Clear है, ठीक है। And H two S is more acidic than the phosphine also, क्योंकि सल्फर की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हायर होती है, ठीक है, तो एच टू एस जो है वो more acidic than phosphine, phosphine में तो बेसिक करेक्टर होता है, तो एच टू एस एक एसिडिक है, ठीक है। तो एच टू एस जो है वो यहाँ पर more acidic than the water है, ये बात आप लोग याद रखिएगा। सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड ये है, वाटर सबसे वीक एसिड है इनमें से, ठीक है, ये बात आप लोग याद रख सकते हैं। इसके अलावा इनके आते हैं बॉइलिंग पॉइंट्स या फिर इनकी वोलेटिलिटी, ठीक है। अगर हम इनकी वोलेटिलिटी के बारे में रीड आउट करते हैं तो जो यहाँ पर एच टू ओ का जो है वो बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, यानी कि उसकी वोलेटिलिटी लो होती है क्योंकि उसमें हाइड्रोजन बॉन्ड्स बन जाते हैं, ठीक है। Low volatility of H two O यानी कि हाई बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। वोलेटिलिटी और बॉइलिंग पॉइंट एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं, बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा तो वोलेटिलिटी यानी कि उसके वेपर्स बनना वो लो हो जाएगी, ठीक है। वाटर की वोलेटिलिटी लो है, बॉइलिंग पॉइंट हाई है due to the hydrogen bond formation in the H two O, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन का साइज स्मॉल है, उसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी हाई है, तो वो स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड्स बना सकता है। एच टू एस में ऐसा बिल्कुल नहीं होता। तो एच टू एस की वोलेटिलिटी सबसे ज़्यादा है, यानी कि उसका बॉइलिंग पॉइंट जो है वो यहाँ पर लो हो जाएगा।
इसलिए वो गैस भी होता है, ठीक है। एच टू एस एक गैस है बट वाटर एक लिक्विड है, क्योंकि वाटर में जो बनते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड बनते हैं, इसलिए, ठीक है, क्लियर है। एंड आल्सो उसने हमें बताया है कि oxygen and the chlorine have nearly same electronegativity, but only oxygen can form the hydrogen bond but chlorine cannot because the small size, ठीक है ना। क्लोरीन में भी हाइड्रोजन बॉन्ड बनते हैं बट इतने स्ट्रॉन्ग नहीं बनते जितने के ऑक्सीजन बना लेता है, क्योंकि क्लोरीन का साइज बड़ा है, ऑक्सीजन का साइज छोटा है। तो सिर्फ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के ऊपर ये बात बिल्कुल नहीं डिपेंड करती, ये साइज पर भी डिपेंड करती है, क्योंकि हाइड्रोजन के साइज हमारा कंपेरेबल होगा तो ही इफेक्टिवली उसके साथ वो हाइड्रोजन बॉन्ड बना पाएगा। क्लियर है, ठीक है। तो स्मॉल साइज होने के कारण ऑक्सीजन पर मोर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है, इसलिए वो हाइड्रोजन बॉन्ड अच्छे से बना पाता है। क्लियर है, तो आगे चलते हैं। इनकी कुछ और स्ट्रक्चर्स हैं इंपॉर्टेंट हाइड्राइड्स में, जैसे कि एच टू ओ टू है, ठीक है। एच टू ओ टू की स्ट्रक्चर कैसी होती है, स्क्यू स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। इसमें एंगल कितना रहता है दोनों प्लेन्स में 94 डिग्री, सेम ही एच टू एस की भी होगी। इसके बाद हम इसके कुछ ऑक्साइड्स रीड करते हैं। सल्फर का oxide, sulphur dioxide S O two, उसकी स्ट्रक्चर आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, इसको बनाकर देख लीजिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। तो इसमें रेजोनेंस के साथ बॉन्ड ऑर्डर कितना बन जाएगा 1.5, क्योंकि टोटल हैं तीन बॉन्ड, दो स्ट्रक्चर्स हैं, तो, अ, थ्री बाई टू हमारा 1.5 बन जाएगा बॉन्ड ऑर्डर, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड के बारे में जो आपको डायरेक्टली पूछी जाती हैं। Sulphur dioxide is a reducing agent but T E O two, ठीक है, सल्फर का ऑक्साइड तो रिड्यूसिंग एजेंट है, बट जो हमारे पास एलिमेंट है टी ई, इसका ऑक्साइड रिड्यूसिंग एजेंट बिल्कुल नहीं है, because sulphur is more stable in plus six oxidation state. Sulphur अपनी प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट बनाएगा, उसकी एस ओ टू में प्लस फोर है तो वो अपनी प्लस फोर से प्लस, प्लस सिक्स बनाने को जोर देगा, इसलिए वो रिड्यूसिंग एजेंट है। बट टी ई जो एंड वाला एलिमेंट है due to the inert pair effect, उसमें तो प्लस फोर ही ज़्यादा स्टेबल होती है, इसलिए वो अपनी उसी ऑक्सीडेशन स्टेट में ही रहता है, ठीक है। Sulphur dioxide is reducing as well as oxidising agent, ये बहुत बार पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड रिड्यूसिंग भी होता है, ऑक्सीडाइजिंग भी होता है, क्योंकि वो अपनी प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट को इंक्रीज भी कर सकता है और डिक्रीज भी कर सकता है, इसलिए, ठीक है। ये उसकी एक बीच वाली ऑक्सीडेशन स्टेट है, इंक्रीज होकर प्लस, अ, बना सकता है सिक्स और डिक्रीज होकर ज़ीरो बना सकता है, प्लस टू बना सकता है, माइनस टू बना सकता है, इसलिए, ठीक है। मॉइस्ट एस ओ टू जब रिड्यूसिंग एजेंट के जैसे एक्ट करता है तो उसकी कुछ रिएक्शंस हैं, जैसे कि वो, अ, जो यहाँ पर फेरिक आयंस होंगे, F E three positive ions होंगे, उनको रिड्यूस कर कर क्या बना देगा, F E two positive ions बना देगा, ठीक है। उसमें एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर देगा और वो खुद बन जाएगा सल्फेट। ऐसे ही एम एन ओ फोर यानी कि के एम एन ओ फोर यानी कि पोटाशियम परमैंगनेट के साथ वो रिएक्ट करेगा तो उसको डीकलराइज कर देगा, उसका रंग खत्म कर देगा। इसका रंग होता है पर्पल रंग होता है, ठीक है, ठीक है। तो वो इसका ये यहाँ पर डी, अ, डी डीकलराइज हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। और इसके अलावा SO2 को बनाने के लिए हम क्या-क्या रिएक्शन यूज़ कर सकते हैं, हम सल्फर की ऑक्सीजन के साथ डायरेक्टली रिएक्शन करवा सकते हैं, वहाँ से बन सकता है, ठीक है। और सल्फर को वो, अ, हम यहाँ पर SO2 को वाटर के साथ रिएक्ट करवाएंगे तो H2SO3 यानी कि सल्फ्यूरियस एसिड बन जाएगा, और इसकी क्लोरीन के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो हमारे पास सल्फ्यूरियल क्लोराइड SO2Cl2 बन जाएगा, ठीक है। और SO2 एक हमारे लिए यहाँ पर एयर पोल्यूटेंट भी है क्योंकि इसके साथ एसिड रेन बनती है, क्लियर है, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी इंपॉर्टेंट SO2 के बारे में। आगे चलते हैं SO3 यानी कि सल्फर, अ, ट्राइऑक्साइड, ठीक है। इसको बनाने के लिए सल्फर डाइऑक्साइड की रिएक्शन करवाई जाती है with the oxygen in the presence of the vanadium pentaoxide, SO3 बन जाती है। SO3 को सल्फ्यूरिक एसिड में हम अब्जॉर्ब करवा लेते हैं तो हम ओलियम बना सकते हैं। This is an acid of the sulphur, oxo acid of an sulphur, ठीक है। SO3 की स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल है, ये बात आप लोग यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं, क्लियर है, ठीक है। तो इसके बारे में अब इसके कुछ हालाइट्स देखते हैं ग्रुप नंबर, अ, 16 एलिमेंट्स के। तो ऑक्सीजन तो सिर्फ, अ, अ, फ्लोरीन के साथ अटैच होकर ही अपना हलाइड बनाएगा, बाकी सभी के साथ अगर Cl के साथ अटैच करें तो वो तो ऑक्साइड होता है, ठीक है। अब ये <clears throat> अब यहाँ से इंपॉर्टेंट क्या पूछा जाता है कि OF6 बन सकता है या फिर नहीं। देखिए ऑक्सीजन भी अपने साथ मैक्सिमम 6 बॉन्ड्स वो बिल्कुल नहीं बना सकता क्योंकि उसके पास डी ऑर्बिटल्स नहीं होते, इसलिए वो अपनी कोवलेंसी इतनी ज़्यादा बिल्कुल नहीं शो करेगा। अ, सल्फर अपने साथ 6 एटम जोड़ सकता है बट ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं जोड़ सकता due to the absence of the d orbitals, ठीक है। तो सल्फर में बहुत सारे हैलाइड्स बनते हैं, उसके जो होते हैं फ्लोराइड्स वो सबसे ज़्यादा स्टेबल रहते हैं। जैसे कि SF4 है, SF4 की स्ट्रक्चर पूछी जाती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कैसे आप लोगों ने सोल्व करनी है, सल्फ-, अ, सल्फर के पास 6 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 4 उसने बॉन्ड बना लिए तो 4 हो गए हमारे पास बॉन्ड पेयर, 2 बचे इलेक्ट्रॉन, 2 इलेक्ट्रॉन का एक बन जाएगा लोन पेयर। तो टोटल कितनी चीज़ें होंगी, 5। तो जब होती हैं 5 तो अरेंजमेंट आपको याद रखना है, that is the, uh, trigonal bipyramidal वाला अरेंजमेंट, और एक इक्वेटोरियल पोजीशन पर आप लोगों ने लोन पेयर रख देना है। तो अगर हम इसे ऐसे देखेंगे so this is the सी सा, सी सा ऐसे ये, ठीक है, हो जाएगा। तो इसे हम सी सा ज्योमेट्री बोलते हैं, ठीक है। तो इसके all the 5 bonds equivalent, अ, नहीं होंगे, ठीक है। 2 बॉन्ड इक्वेटोरियल हैं और 2 बॉन्ड एक्सियल हैं, ये हमने इससे पहले रीड किया था PCl5 की स्ट्रक्चर में। ऐसे अगर हम बात करें SF6 के बारे में तो इसकी स्ट्रक्चर यहाँ पर ऑक्टाहेड्रल होती है, ठीक है। तो, तो यहाँ पर सभी बॉन्ड इक्विवेलेंट होंगे, 4 बॉन्ड एक प्लेन में होंगे और एक बॉन्ड ऊपर नीचे होंगे, ठीक है। SF6 एक इनर्ट कंपाउंड होता है क्योंकि 6 फ्लोरीन एटम उसे यहाँ पर स्टेरिकली, ठीक है, ये यहाँ पर प्रोटेक्ट कर लेते हैं, मतलब उसके आसपास आ जाते हैं और फिर किसी चीज़ का उस पर अटैक होना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। ये भी आप लोगों को पूछ सकते हैं, ठीक है। इसलिए इसे इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर्स के जैसे भी यूज़ किया जाता है। क्लियर है, ठीक है। तो आगे चलते हैं।
इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट है कि S C L six S F six बन सकता है, बट हम छः क्लोरीन एटम का साइज ज़्यादा होता है इसलिए वो छः क्लोरीन एटम सल्फर के आसपास बिल्कुल नहीं अरेंज हो सकते, ठीक है। So therefore it is not known. तो एस ओ थ्री की डाइपोल मोमेंट ज़ीरो होती है, तो एस एच सिक्स बी हमारे पास नहीं होता, क्योंकि सल्फर की सिक्स पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट बनाने के लिए जो एटम उसके साथ ज्वाइन करना है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होनी चाहिए, तो हाइड्रोजन की लो होती है, देयरफॉर तो एस एच सिक्स भी नहीं बनता, एस सी एल सिक्स भी नहीं बनता, ठीक है। तो सल्फर डाइऑक्साइड का ब्लीचिंग एक्शन भी होता है, वो क्यों होता है? क्योंकि इसमें रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी होती है, वो वाटर की प्रेजेंस में अपने में से, तो वहाँ से एक हाइड्रोजन प्रोड्यूस करता है, वो हाइड्रोजन आके किसी चीज़ को ब्लीच कर देती है, ठीक है। तो इसका ब्लीचिंग एक्शन क्या होता है? टेम्परेरी होता है। ये दोनों बातें याद रखिएगा, रिड्यूसिंग के कारण होता है और क्या होता है, टेम्परेरी होता है। ये बहुत बार ही पेपर में आप लोगों को पूछा जाता है। क्लियर है? तो आगे चलते हैं। इसके बाद है हमारे पास डाई ऑक्सीजन के बारे में, ठीक है। डाई ऑक्सीजन गैस को बनाने के लिए हम ऑक्सीजन वाले कुछ कंपाउंड्स की डिकम्पोजिशन करवा सकते हैं, जैसे कि पोटेशियम क्लोरेट है, पीबी का ऑक्साइड है या फिर एच टू ओ टू है। इनको हीट करेंगे तो हमें ऑक्सीजन गैस मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि ऑक्सीजन जो है वो यहाँ पर पैरामैग्नेटिक होती है, ठीक है। इसी के जैसे अगर हम सल्फर को वेपर स्टेट में चेंज करें तो सल्फर भी एस टू फॉर्म में हमें मिलता है और वो भी यहाँ पर पैरामैग्नेटिक होता है। एस टू या ओ टू दोनों पैरामैग्नेटिक क्यों होते हैं? क्योंकि इनके एंटी बॉन्डिंग पाई ऑर्बिटल्स में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये आप लोगों ने मोलिकुलर ऑर्बिटल जो हमारी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है उसके अकॉर्डिंग है ये सब कुछ, ठीक है। तो यहाँ पर आप बस इतना रीज़न याद रख लें, बाकी आपसे इतना ज़्यादा इसके बारे में डीपली बिल्कुल नहीं पूछेंगे। तो जो एंटी बॉन्डिंग पाई ऑर्बिटल्स होते हैं उनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने के कारण ये दोनों पैरामैग्नेटिक होते हैं, ठीक है। O two reacts with nearly all the metals and non metals, ठीक है। ऑक्सीजन ऑलमोस्ट सभी नॉन मेटल्स और मेटल्स के साथ रिएक्ट हो जाती है, एक्सेप्ट गोल्ड एंड प्लेटिनम, ठीक है, because these are the noble, यहाँ पर आएगा noble metals, these are the noble metals, ठीक है, इसलिए इनके साथ ये नहीं रिएक्ट होता। तो, तो एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट होकर एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनता है, एच सी एल के साथ रिएक्ट होकर C L two H two O बनता है। ऐसी बहुत सारी रिएक्शंस हैं ऑक्सीजन की, ठीक है, ऑक्सीजन गैस की, ओके, क्योंकि हर एक कंपाउंड की ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन ऑलमोस्ट हो जाती है, ठीक है। ओजोन के बारे में बात करते हैं तो ओजोन की स्ट्रक्चर याद रखिएगा, ठीक है। ओजोन की शेप क्या होती है? बेंट शेप होती है। तो दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स इसकी बनती हैं, तो दोनों बॉन्ड ऑर्डर्स क्या बनेंगे? 1.5 के ही बनेंगे सेम, ठीक है। इसकी फॉर्मेशन जो होती है upper part of the atmosphere में ओजोन कैसे बनती है? ऑक्सीजन जब यूवी रेस को अब्जॉर्ब करती है तो वो ओजोन में चेंज हो जाती है। ओजोन एक पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ठीक है, और ओजोन जो है वो Thermodynamically than the oxygen, oxygen ज़्यादा स्टेबल होती है, ठीक है। ओजोन की डिकम्पोजिशन स्पॉन्टेनियस होती है, ठीक है, क्योंकि ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है और इसमें एंट्रोपी भी इंक्रीज होती है। तो आप लोगों ने रीड किया होगा कि अगर एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एंट्रोपी भी इंक्रीज हो तो हमारी गिब्स जो एनर्जी होती है उसके चेंज का साइन क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है। तो इसलिए ये स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। ये भी आप लोगों से पूछा जाता है पेपर में कि ये स्पॉन्टेनियस क्यों है, ठीक है, क्योंकि ये एक्सोथर्मिक है, एंट्रोपी इंक्रीज हो रही है, therefore Gibbs energy change is negative, ठीक है, क्लियर है। तो ये कुछ बातें हैं मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिए, याद रख लीजिए, याद आप लोगों को खुद रखनी होगी, ये बार बार पेपर में पूछी जाती हैं, ठीक है, क्लियर है। तो आगे चलते हैं। ऑक्सीडाइजिंग एक्शन इसका, ठीक है, ओजोन एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये पोटाशियम आयोडाइड में से आयोडीन को ऑक्सीडाइज कर कर वहाँ पर आयोडीन बना देती है सॉलिड, ठीक है, आई टू बना देती है। यहाँ पर आई आयन मतलब आयंस होंगे, आयोडाइड आयंस होंगे, उससे आयोडीन बन जाती है। ये मरकरी की ऑक्सीडेशन करवाकर उसका ऑक्साइड बना देती है, ठीक है। और ये पीबीएस यानी कि लेड सल्फाइड की ऑक्सीडेशन कर कर उसको सल्फेट बना देती है, ठीक है, क्लियर है। तो ओजोन जो होती है हमारे एटमॉस्फेयर में उसके लिए हार्मफुल क्या क्या है, एक तो सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, क्योंकि उनमें से क्या बाहर आती हैं, नेसेंट क्लोरीन एटम्स, जो कि ओजोन के साथ, साथ रिएक्ट कर कर उनको चेंज करते हैं इनटू ऑक्सीजन। ऐसे ही एनओ यानी कि नाइट्रोजन के ऑक्साइड जो कि हमारी जेट जो होते हैं, यहाँ पर एरोप्लेन्स वगैरह होते हैं, उनमें से रिलीज़ होते हैं, तो ये भी ओजोन को चेंज कर कर एन ओ टू और ओ टू बना देती हैं, ठीक है। तो सी एफ सी और या फिर हम इनको बोलते हैं फ्रियोन्स, ये एक एरोसोल होती है। तो आपको पेपर में पूछ सकते हैं कि कौन सी एरोसोल ओजोन के लिए हार्मफुल है, तो वो कौन है, सी एफ सी, ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, क्लियर है, ठीक है। तो ऐसे ही जो most stable allotrope of the sulphur है, ये भी आपसे पूछ सकते हैं, that is the rhombic sulphur, ठीक है। जैसे ओजोन एंड ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन की दो फॉर्म्स हैं, ठीक है, O two and O three. ऐसे ही सल्फर की यहाँ पर अलग अलग फॉर्म्स होती हैं, रोम्बिक सल्फर होता है, मोनोक्लिनिक सल्फर होता है। तो रोम्बिक सबसे ज़्यादा स्टेबल है और उसे मोनोक्लिनिक में चेंज कर सकते हैं अगर हम उसे 370 से अबव में, अबव में अगर हम उसे यहाँ पर हीट करते हैं, ठीक है। तो जो रोम्बिक सल्फर है उसकी स्ट्रक्चर कौन सी होती है, पक्कड़ रिंग, जो हमने शुरू में बनाकर दिखाई थी एट, जो यहाँ पर एट सल्फर एटम्स वाली, ठीक है, क्लियर है अभी। तो आगे चलते हैं। आगे है इसके कुछ ऑक्सो एसिड्स, ठीक है, सल्फर के ऑक्सो एसिड्स की स्ट्रक्चर्स पर मैंने वैसे एक यहाँ पर एक सेपरेट वीडियो बनाई है कि आपने इसको कैसे याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, तो वो आप लोग वहाँ से ज़रूर एक बार ध्यान से सुन लेना, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास सल्फ्यूरियस एसिड, ठीक है, H two S O three, इसके बारे में क्या पूछेंगे कि इसके पास एक लोन पेयर है और इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस फोर, ठीक है, लोन पेयर वाला सिर्फ यही एक एसिड है, क्लियर है। फिर आ जाता है यहाँ पर H two S two O three, that is the thiosulphuric acid. इसमें स्पेशल क्या है, इसमें सल्फर सल्फर का डबल बॉन्ड है, इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट भी सिर्फ प्लस टू है।
फिर आता है डाईथायोनिक एसिड, इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस सिक्स है यहाँ पर, ठीक है। तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट अगर आप लोग सोल्व कर कर देखेंगे तो I think इसमें प्लस फाइव बनेगी, ठीक है। एक बार सोल्व कर कर ज़रूर देख लेना सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर खुद सोल्व कर कर देख सकते हैं, ठीक है। इसमें भी सल्फर सल्फर का सिंगल बॉन्ड है, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया simple sulphuric acid H two S O four, ठीक है। ऐसे अगर हम दो मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ दें तो हमें ये मिल जाता है that is the H two S two O seven, और इसमें अगर हम एक ऑक्सीजन और जोड़ दें तो ये हमें मिल जाता है H two S O five. ये भी पूछा जाता है, that is the, this is the peroxo acids, ठीक है। तो इसके दो बनते हैं पर ऑक्सो एसिड, एक तो ये हो गया H two S O O five, ठीक है, H two S O five, और दूसरा इसका बनता है peroxo acid that is the H two S two O eight. इसमें भी ऑक्सीजन ऑक्सीजन का सिंगल बॉन्ड होता है। तो ये दोनों इसके हैं पर ऑक्सो वाले एसिड, और ये है इसका H two S two O seven that is the pyrosulphuric acid या फिर ओलियम या फिर डाईसल्फ्यूरिक एसिड, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऐसे आप इन सभी की एक बार स्ट्रक्चर्स को ड्रॉ कर कर देख लें, इनमें से एक एमसीक्यू ज़रूर बनेगा स्ट्रक्चर्स के ऊपर, ठीक है। तो ये मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ सभी स्ट्रक्चर्स, तो ये आप लोगों ने ज़रूर एक बार सुन लेनी है। क्लियर है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। सल्फ्यूरिक एसिड की हमें मेन यहाँ पर आती है स्टडी, तो उसके बारे में हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर देख लेते हैं। तो इसकी जो है यहाँ पर फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में कि इसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, विस्कोसिटी भी हाई होती है, क्योंकि इसमें आ, क्योंकि इसमें यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड्स बन जाते हैं काफ़ी ज़्यादा, यहाँ पर एक्सटेंसिव हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, ठीक है, क्योंकि एक मॉलिक्यूल दो दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स यहाँ पर बना सकता है, इसलिए इसमें ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने के कारण इसका बॉइलिंग पॉइंट भी हाई रहता है, ठीक है। तो इसका हम यहाँ पर अगर एसिडिक करेक्टर एक्सप्लेन करें, ठीक है, तो इसमें सबसे पहले एक यहाँ पर एच पॉजिटिव रिलीज करेगा और H S O four ion बनाएगा, और ऐसे ये दोनों भी अपने रिलीज कर सकता है हाइड्रोजन आयन। तो अगर हम यहाँ पर डेसोसिएशन कांस्टेंट की बात करें तो अगर एक हाइड्रोजन रिलीज करना हो तो उसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होती है, मतलब वो चीज़ ईजिली हो जाती है। अगर हमने दोनों हाइड्रोजन आयन करने हो तो उसकी वैल्यू काफ़ी छोटी है। इसका रीज़न भी आप लोगों को पूछ सकते हैं कि why K A one is greater than the K A two, because K A two में क्या होता है कि ये जो आयन है H S O four one negative, ठीक है, इस पर ऑलरेडी चार्ज क्या आ चुका है माइनस का, इसमें से पॉजिटिव आयन अगर हमने रिमूव करना हो तो ये उस पॉजिटिव आयन को अट्रैक्ट करेगा अपनी ओर, क्योंकि क्योंकि अपोजिट चार्ज है, तो फिर इसलिए यहाँ से एच पॉजिटिव का रिलीज होना डिफिकल्ट होता है, ठीक है। तो तो सल्फ्यूरिक एसिड के यूजेस या उसकी कुछ एप्लीकेशंस क्या हैं कि उसे हम डीहाइड्रेटिंग एजेंट के जैसे यूज़ करते हैं। डीहाइड्रेटिंग क्या होते हैं एजेंट जो कि किसी भी कंपाउंड में से वाटर को रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो इसको गैसेस को ड्राई करने के लिए भी यूज़ करते हैं, उसमें से ये मॉइस्चर को अब्जॉर्ब कर लेता है। और इसके साथ हम चेयरिंग भी कर सकते हैं। चेयरिंग मतलब जैसे हम शुगर के ऊपर ऐड कर देंगे कंसनट्रेटेड एसिड, तो ये शुगर का पूरे का पूरा वाटर बाहर निकाल कर खुद अब्जॉर्ब कर लेगा और वहाँ पर क्या रह जाएगा, ओनली दी कार्बन, तो वो ब्लैक हो जाएगी शुगर। ऐसे हमारी स्किन को भी ये डिहाइड्रेशन के साथ ही ब्लैक कर देता है, ठीक है, साड़ देता है अच्छे से। तो ये बात आप लोग याद रख सकते हैं। सल्फ्यूरिक एसिड अगर हम यूज़ करते हैं हॉट एंड कंसनट्रेटेड, तो ये भी एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है, क्योंकि इसमें से भी एक नेसेंट ऑक्सीजन रिलीज होती है। तो इसके कुछ हम एग्जांपल्स करते हैं। कार्बन के ऑक्सीडेशन कर कर ये बना देगा सी ओ टू और अपनी इसकी बन जाएगी एस ओ टू। सल्फर की तो एस ओ टू ही बनाएगा, फॉस्फोरस का बनाएगा फॉस्फोरिक एसिड, और कॉपर वगैरह अगर हम किसी मेटल के साथ यूज़ करते हैं तो वहाँ पर इसका सल्फेट बन जाएगा। अब देखिए आप लोगों ने क्या-क्या याद रखना है। ओजोन, ठीक है, एच एन ओ थ्री हमने पहले किया था, ठीक है, और अब हमने क्या कर लिया H two S O four. इन सभी का ऑक्सीडाइजिंग एक्शन आप लोगों ने अच्छे से याद रखना है। इसकी रिएक्शंस आप लोगों को पूछ सकते हैं कि कौन से कंपाउंड की ऑक्सीडेशन होकर क्या बनता है, ठीक है, क्लियर है। तो ये था ग्रुप नंबर 16। अब इसके बाद अब हम आगे शुरू करेंगे ग्रुप नंबर 17 के बारे में, ठीक है। सो now अब हम इसके बाद स्टार्ट करते हैं ग्रुप नंबर 17 को। तो ग्रुप नंबर 17 में होते हैं हमारे पास हेलोजन्स। तो इनको हेलोजन्स क्यों कहते हैं? Because ये सी में मिलने वाले साल्ट्स बनाते हैं, जैसे कि सोडियम क्लोराइड, पोटेशियम क्लोराइड वगैरह। इसमें कौन से एलिमेंट्स मिलते हैं? That is the fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. तो जो इसमें अस्टेटाइन है that is the radioactive. तो आपने मेन जो ऊपर वाले चार एलिमेंट ही याद रखने हैं। इनकी general electronic configuration is the N S two N P five. P में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन और आ जाए तो ये स्टेबल हो जाएंगे, तो इनको वन इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट होती है टू फॉर the stability, ठीक है। तो इनकी जो यहाँ पर जनरल प्रॉपर्टीज होंगी वो हम अब यहाँ पर रीड करते हैं। तो सबसे पहले atomic and ionic radii same रहेगा कि इंक्रीजेस डाउन the group होगा, ठीक है। इनका रेडियाई अपने अपने पीरियड में सबसे छोटा होता है, ठीक है, smallest radii in their respective periods, ठीक है। Radius of the halide ions, जब ये आयन बना लेते हैं, एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लेते हैं, तो इनका रेडियस इंक्रीज हो जाता है then the atom, क्योंकि वहां पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा हो जाएंगे, जिसके कारण के इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज पर इलेक्ट्रॉन डिक्रीज हो जाएगा, इसी कारण से, ठीक है। अब देखिए आप लोगों को ये जितने भी रीजंस होते हैं ये आपको असर्शन रीजन की फॉर्म में बनाकर या फिर एमसीक्यू में ऐसा ही ऐसी कुछ प्रॉब्लम बना सकते हैं कि select the wrong statement above the following, ऐसी आपको कोई भी प्रॉपर्टी वहां पर दे सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इनकी इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी होती है maximum in their respective period, यानी कि अगर हम सेकंड पीरियड में बात करें तो फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी सबसे ज़्यादा रहेगी, ठीक है, because they have only one electron less than the stable noble gas electronic configuration ठीक है? अब इसके बाद जैसे कि हमने पिछले ग्रुप में ये बात रीड की थी कि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी सल्फर से लो होती है, सिमिलरली जो है वो यहाँ पर फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी भी क्लोरीन से लो होती है, क्योंकि फ्लोरीन का साइज बहुत छोटा है तो इनकमिंग इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो यहाँ पर रिपल्शन फेस करते हैं। तो फिर इसी के कारण ही क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी पूरे ही पीरियोडिक टेबल में सबसे ज़्यादा रहती है। क्लियर है? तो जो यहाँ पर फ्लोरीन है इसकी इलेक्ट्रो नेगेटिविटी सबसे ज़्यादा होती है, तो ये दोनों एलिमेंट हमें इसी ग्रुप में ही मिलते हैं। ठीक है, तो ये सभी क्या होते हैं, these are all the non metals, क्योंकि इनकी आयनाइजेशन इंथैल्पी हाई होती है और सिर्फ आयोडीन ही इनमें से पॉजिटिव आयन बना सकता है, बाकी इनमें से कोई भी पॉजिटिव आयन जल्दी बिल्कुल नहीं बनाएगा। क्लोरीन की पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट्स फॉर्म हो जाती हैं। क्लियर है? ठीक है, तो आगे चलते हैं। यहाँ पर हेलोजन्स जितने भी होते हैं, halogens are the halogens are the coloured substances, क्योंकि ये क्या करते हैं, these absorbs the energy radiations from the visible region. ये विजिबल रीजन में से एनर्जी अब्जॉर्ब करते हैं, इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो जाते हैं और जब इलेक्ट्रॉन आते हैं बैक तो फिर इनका कोई ना कोई रंग शो होता है, जैसे कि क्लोरीन होती है येलोइश ग्रीन गैस, ब्रोमीन होता है रेडिश ब्राउन लिक्विड, आयोडीन होता है वॉयलेट सॉलिड। तो ऐसे इन सभी के यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, रंग मिलते हैं। ठीक है, इसके बाद इनकी कुछ ऑक्सीडेशन स्टेट्स के बारे में बात करते हैं। फ्लोरीन की एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, that is only minus one. ठीक है, इसकी कोई भी पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट बिल्कुल नहीं होती, because it is the most electronegative element, इसलिए इसमें सिर्फ only minus one oxidation state ही शो होती है। ठीक है, जो इसमें अदर एलिमेंट्स है जैसे कि क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन वगैरह, उनमें तो और भी बहुत सारी ऑक्सीडेशन स्टेट जैसे कि plus one, plus three, plus five, plus seven show हो जाती हैं, क्योंकि उनके पास डी ऑर्बिटल्स रहते हैं। क्लियर है? ठीक है, अब इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये जो ऑक्सीजन और फ्लोरीन होते हैं, ओ टू एंड फ्लोरीन होते हैं, ये मेटल्स में हायर ऑक्सीडेशन स्टेट्स को स्टेबल करते हैं। मतलब अगर किसी मेटल की हाई ऑक्सीडेशन स्टेट शो हो रही है प्लस सिक्स, प्लस सेवन, तो फिर उसके साथ या तो फ्लोरीन जुड़ा होगा या फिर ऑक्सीजन जुड़ा होगा। ठीक है, क्लियर है? ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। इसके बाद among the halogens fluorine is the most reactive. ठीक है, फ्लोरीन सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है, इसीलिए हम फ्लोरीन की रिएक्शंस इसकी जो होती हैं वो सभी ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, तो उसमें बहुत सारी एनर्जी निकलती है, तो इसलिए हम फ्लोरीन को बिल्कुल नहीं यूज़ करते। ठीक है, मोस्टली हम इसे बिल्कुल नहीं यूज़ करते। तो ये क्यों होता है मोस्ट रिएक्टिव? क्योंकि इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी लो है, क्योंकि फ्लोरीन फ्लोरीन का सिंगल बॉन्ड वीक होता है, ठीक है, एंड इसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी काफ़ी ज़्यादा होती है इसी के कारण, ठीक है। अब हैलोजन्स एक्ट करते हैं as a powerful oxidising agent, ठीक है, क्योंकि इनकी बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी लो है, इनकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी और इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हाई है, इसलिए ये एक्ट करते हैं as a powerful oxidising agent. और इनमें से fluorine is the strongest oxidising agent, इसका रीजन पेपर में बहुत बार ही पूछा गया है, ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। Due to the low bond dissociation enthalpy of the F F bond and high hydration enthalpy of the small fluoride ion, ठीक है। देखिए एक्सपेक्टेड था कि जो यहाँ पर सी एल टू क्लोरीन सबसे ज़्यादा मतलब ऑक्सीडाइजिंग अपना एक्शन शो करेगा, क्योंकि उसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज़्यादा होती है, बट यहाँ पर हाइड्रेशन एंथैल्पी का भी रोल है तो वो फ्लोरीन की ज़्यादा होती है, तो इसलिए फ्लोरीन सबसे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रहेगा। ये दोनों रीज़न आप लोगों ने याद कर लेने हैं, ठीक है, क्लियर है। तो आगे चलते हैं। Bond dissociation enthalpy of the F F bond is less than the C L two, ठीक है, तो एफ एफ बॉन्ड की bond dissociation enthalpy C L two B R two से भी लो होती है, क्योंकि स्मॉल साइज है, तो फ्लोरीन, फ्लोरीन में जो नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनमें रिपल्शन हो जाती है, ठीक है, क्लियर है। फ्लोरीन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है स्ट्रॉन्ग, इतना ऑक्सीडाइजिंग, अ, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग एजेंट है कि वो वाटर को भी ऑक्सीडाइज, अ, वाटर की भी ऑक्सीडेशन होकर उससे ऑक्सीजन बना देता है, ठीक है। तो फ्लोरीन प्लस वाटर क्या बनेगा, एक तो एच एफ यहाँ पर एसिड बनेगा, तो एसिड आयनाइज होकर यहाँ पर hydronium ion and fluoride ion बनाएगा और साथ में ऑक्सीजन बन जाएगी, क्लियर है। इसके मुकाबले जो होते हैं वो क्लोरीन एंड ब्रोमीन भी रिएक्ट करते हैं वाटर के साथ, बट वो दोनों स्लोली करते हैं। जैसे कि क्लोरीन को अगर हम वाटर में ऐड करते हैं तो ये यहाँ पर हाइपोक्लोरस एसिड और एच सी एल बनाएगा, इसको हम क्लोरीन वाटर बोल देते हैं। तो ये जो हाइपोक्लोरस एसिड बाद में डिकम्पोज हो जाता है, ठीक है। तो ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। अब इसके भी हाइड्रेट्स बनते हैं जैसे कि बाकी के ग्रुप्स में बनते थे, ठीक है। तो इसमें भी हाइड्रेट्स बनेंगे H F, H C L, H B R, H I, सभी प्रॉपर्टीज इसमें भी सेम रहेंगी। सबसे पहले आ गई बॉन्ड लेंथ, वो डाउन द ग्रुप इंक्रीज करेगी, इसलिए बॉन्ड वीक होता जाएगा, तो बॉन्ड डिसोसिएशन जो इंथैल्पी है वो करेगी डिक्रीज, ठीक है। रिड्यूसिंग करेक्टर इंक्रीज करेगा क्योंकि जो इसका बॉन्ड ईजिली ब्रेक होगा, तो इसलिए इसमें एसिडिक स्ट्रेंथ, इसका जो यहाँ पर एसिडिक बिहेवियर भी इंक्रीज हो जाएगा, तो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड एच आई होगा और सबसे वीक एच एफ होगा, ठीक है। एंड इनकी स्टेबिलिटी हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, क्लियर है, ठीक है। तो ये सभी हाइड्राइड्स में हमने सेम प्रॉपर्टी रीड की है बार बार, ठीक है। अब इनकी कुछ प्रेपरेशन की रिएक्शंस हैं, जैसे कि एच एफ को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, कैल्शियम फ्लोराइड की रिएक्शन सल्फ्यूरिक एसिड के साथ करवा दें, वहाँ से बन जाता है एच एफ और कैल्शियम सल्फेट। ये रिएक्शन सिर्फ मैं आपको इंपॉर्टेंट रिएक्शंस ही यहाँ पर सिर्फ बता रहा हूँ, ठीक है। तो इतनी रिएक्शंस आप लोगों ने ज़रूर कर लेनी है।
फिर हाइड्रोजन की रिएक्शन होती है क्लोरीन के साथ in the presence of the diffused sunlight, तो एच सी एल बन जाता है, ठीक है। ऐसे इनको हम, ऐसे इनकी हम यहाँ पर प्रेपरेशन कर सकते हैं। अब इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट कि एच एफ क्या होता है, एक लिक्विड होता है, क्योंकि इसमें स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाते हैं। एच सी एल एक गैस होती है, ठीक है, तो एच सी एल वैसे तो गैस होती है, उसको वाटर में डिसोल्व कर कर उसका एसिड बना देते हैं। क्लियर है। तो H F is not stored in glass bottles. H F को ग्लास मतलब शीशे की बोटल्स में बिल्कुल नहीं स्टोर करते, क्योंकि ये ग्लास को अपने बीच डिसोल्व कर लेता है, ठीक है। तो ग्लास का जो नॉर्मली फार्मूला क्या होता है, सोडियम सिलिकेट का होता है ग्लास बना, तो ये सोडियम सिलिकेट को अपने में डिसोल्व कर लेता है, तो इसलिए इसे ग्लास बोटल्स में में स्टोर नहीं किया जा सकता। क्लियर है। तो आगे चलते हैं। Despite having the greater polarity of the H F, ठीक है, तो चाहे एच एफ की पोलैरिटी ज़्यादा होती है, but but it boils at the boils at the lower temperature than the water, ठीक है। क्योंकि अब देखिए कि वाटर में दो हाइड्रोजन है, एच एफ के पास एक हाइड्रोजन है, तो वाटर में ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्ड बनेंगे, तो इसलिए क्या है कि वाटर का बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है, एच एफ का लो होता है, क्योंकि इसमें दो हाइड्रोजन होने के कारण extent of intermolecular hydrogen bonding ज़्यादा रहता है, ठीक है। क्लियर है। अब हम देखते हैं कि हेलोजन्स के ऑक्साइड्स कैसे बनते हैं, ठीक है। तो हेलोजन में, तो यहाँ पर हेलोजन्स में मेनली क्या बनते हैं, कोवलेंट ऑक्साइड्स बनते हैं, and their stability decreases as, इनकी स्टेबिलिटी का डिक्रीजिंग ऑर्डर याद रखना है। सबसे ज़्यादा स्टेबल है ऑक्साइड्स ऑफ द आयोडीन, उसके बाद आते हैं ऑक्साइड्स ऑफ द क्लोरीन, और सबसे बाद में आते हैं oxides of the bromine. Oxides of iodine क्यों स्टेबल है, क्योंकि आई एंड ऑक्सीजन का बॉन्ड है ये स्टेबल हो जाता है due to the greater polarizability of the iodine. Iodine का साइज बड़ा होता है ना, तो उसमें क्या होती है कि पोलराइजेशन ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। याद रख लीजिए अभी के लिए रीजंस। क्लोरीन में क्या है कि क्लोरीन बना सकता है मल्टीपल बॉन्ड्स, ठीक है ना, डबल बॉन्ड बना लेता है। ब्रोमीन में ना तो होती है पोलराइजेशन, ना वो, ना वो अच्छे से मल्टीपल बॉन्ड बनाता है, तो इसलिए दोनों ही प्रॉपर्टीज ना होने के कारण उसकी स्टेबिलिटी सबसे लो हो जाती है। क्लियर है, ये ऑर्डर याद कर लेना, ठीक है। ऑक्साइड की एग्जांपल आप लोग खुद भी बना सकते हैं, वो आपको पूछी जा सकती है, ठीक है। तो फ्लोरीन के ऑक्साइड्स क्या बनते हैं, जब मतलब वो ऑक्सीजन के साथ, के साथ रिएक्ट करता है, that is the O F two और O two F two. O two F two तो अनस्टेबल है, ओ एफ टू को भी हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीजन डाई फ्लोराइड बोलते हैं, नॉट ऑक्साइड, क्योंकि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है इसलिए, ठीक है। और इसमें जो आई टू ओ फाइव होता है, ठीक है, जो यहाँ पर आयोडीन का एक ऑक्साइड है, ये एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ठीक है। तो अगर इसकी रिएक्शन कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ हो तो इसमें से आयोडीन एंड सी ओ टू बन जाती है। तो इसको यूज़ किया जाता है, used in detection and the estimation of the carbon monoxide. कौन सा ऑक्साइड यूज़ करते हैं detection and estimation of the carbon, carbon monoxide में, that is I two O five, iodine आयोडीन पेंटाऑक्साइड। क्लियर है? ठीक है, तो आगे चलते हैं। सो now इसके बाद है हमारे पास इंटर हैलोजन कंपाउंड्स। जब एक हैलोजन किसी दूसरे हैलोजन के साथ बॉन्ड फॉर्मेशन करता है, उनको हम करते हैं, उनको हम बोलते हैं इंटर हैलोजन कंपाउंड्स। तो इसमें आप लोगों ने कुछ बातें जो है वो आप लोगों ने ख्याल में रखनी है कि जैसे है सी एल एफ थ्री, ऐसे ही हमारे पास एग्जाम्पल है यहाँ पर I F five, B R F three, C L F, ठीक है। तो जो हैलोजन आगे है, मतलब जिस हैलोजन के साथ दूसरे कुछ हैलोजन आकर जुड़ेंगे, ठीक है, इसका साइज होना चाहिए मोर, जैसे कि सी एल है, इसके साथ एफ जुड़ सकते हैं, ठीक है ना, थ्री, बट एफ के साथ सी एल थ्री बिल्कुल नहीं जुड़ सकते क्योंकि फ्लोरीन का साइज सी एल से छोटा होता है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ये बात आप लोगों ने ख्याल में रखनी है, ठीक है। तो compounds containing two or more different halogen atoms and no atoms from the any other group, ठीक है, so these are called the interhalogen compounds. Examples हो चुकी हैं। इनको बनाने के लिए कुछ हमारी बेसिक सी रिएक्शंस होती हैं, ऐसी बहुत सारी रिएक्शंस हैं, कुछ मैंने इंपॉर्टेंट आपको बताई हुई हैं, जैसे कि क्लोरीन की रिएक्शन हो एक्सेस ऑफ the fluorine में तो वो बनाएगा सी एल एफ थ्री, अगर low amount of the fluorine होगा तो सी एल एफ ही वहाँ पर फॉर्म हो जाएगा। ब्रोमीन की हो अगर फ्लोरीन की एक्सेस में तो वो फॉर्म करेगा बी आर एफ फाइव, ठीक है। और आयोडीन ऐसे ही आयोडाइड आयन को भी अपने साथ जोड़कर I three one negative बना लेता है। तो ऐसे इंटरहेलोजन कंपाउंड्स में वहां पर अनायंस भी बनते हैं, कटायंस भी बनते हैं, ठीक है। तो ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। So now due to the small size and high electronegativity fluorine does not play the role of the central atom in the interhalogen compound. ये मैंने आपको ऊपर ही एग्जांपल लेकर बता दिया था कि एफ सी एल थ्री बिल्कुल नहीं बन सकता। Fluorine form the largest number of interhalogen compound, ये दूसरों के साथ जाकर जाकर अटैच हो सकता है फ्लोरीन, और सबसे ज़्यादा फ्लोरीन वाले ही हमें इंटरहेलोजन कंपाउंड्स मिलते हैं, ठीक है। और interhalogen compounds are always more reactive than the halogens, ठीक है। मतलब कि अगर हम बात करें कि सी एल एफ और सी और सी एल टू, इसमें से सी एल एफ की रिएक्टिविटी ज़्यादा होगी, ऐसे ही आई सी एल की रिएक्टिविटी भी ज़्यादा होगी than the iodine and C L two chlorine, दोनों से ही ज़्यादा, क्योंकि जब दो डिफरेंट हैलोजन्स आपस में जुड़ते हैं तो उनका बॉन्ड वीक होता है then the same जो होते हैं एटम्स, ठीक है। So when there is a dissimilar atoms, यानी कि X X dash bond is weaker than the similar atoms का जो होता है बॉन्ड एक्स एक्स या फिर एक्स डैश एक्स डैश का बॉन्ड, क्लियर है, ठीक है। ओनली फ्लोरीन की ही ज़्यादा होती है इनसे रिएक्टिविटी, फ्लोरीन को अगर हम छोड़ दें, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इन सभी से ही इंटरहेलोजन कंपाउंड्स ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, मोर रिएक्टिव होते हैं, ठीक है।
क्लियर है? ये कुछ एग्जांपल्स आपके सामने हैं। अब इनकी स्ट्रक्चर्स एग्जाम में आती हैं, बहुत बार पूछी जाती है, तो इनकी स्ट्रक्चर्स अच्छे से याद कर लेना। सभी के सभी जिनका फार्मूला होगा C L F three, B R F three, इसी फॉर्म का, उनकी स्ट्रक्चर ऐसी ही यहाँ पर बनने वाली है। ठीक है, तो क्या बनेगी, दो होंगे उनमें लोन पेयर्स जो कि हम इक्वेटोरियल पोजीशन पर रखेंगे, और एक फ्लोरीन एटम इक्वेटोरियल पर और दो यहाँ पर एक्सियल बॉन्ड्स यहाँ पर बन जाएँगे। तो इसकी शेप क्या बनेगी, बेंट टी शेप बनेगी। और हाइब्रिडाइजेशन कौन सी होगी, S P three D hybridization. ठीक है, क्लियर है। ऐसे ही I F five या फिर बी आर एफ फाइव हो, कोई भी इसी फॉर्म का हो, उसकी यहाँ पर ये वाली शेप बनेगी। टोटल ऑक्टाहेड्रल वाला अरेंजमेंट है और एक पोजीशन पर आ गया है यहाँ पर लोन पेयर, तो कौन सी शेप बन गई, स्क्वायर पिरामिडल। और हाइब्रिडाइजेशन छः के अकॉर्डिंग ही होगी, छः ऑर्बिटल्स के अकॉर्डिंग, तो S P three D two. ठीक है, और ऐसे ही I F seven, तो I F seven में क्या होगा, यहाँ पर सेवन एटम्स हैं, तो ये बनेगी पेंटागोनल बाईपिरामिडल और हाइब्रिडाइजेशन बनेगी S P three D three. तो यहाँ पर एक प्लेन में अटैच हो जाएँगे फाइव एटम्स और एक एटम ऊपर और एक एटम लग जाएगा उसके नीचे। ठीक है, क्लियर है। तो ऐसे इनकी स्ट्रक्चर्स बनेंगी। ओके, तो आगे चलते हैं। इसके बाद इसमें ही कुछ आयंस हैं, that is the I C L two one negative. तो इसकी स्ट्रक्चर क्या बनेगी, this is the linear shape बनेगा ये, और यहाँ पर होंगे तीन lone pairs. This is very very important. कितने लोन पेयर हैं, तीन लोन पेयर हैं। तो हाइब्रिडाइजेशन तो टोटल यहाँ पर हैं पाँच इलेक्ट्रॉन पेयर्स के अकॉर्डिंग बनेगी एस पी थ्री डी। ठीक है, और जो सी एल एफ थ्री होता है it is use in the production of the U F six. ठीक है, मतलब use to enrich the uranium two thirty five, जो यूरेनियम यूज करते हैं as a fuel in the nuclear reactors, उसमें इसे यूज किया जाता है। तो यहाँ पर इंटरहेलोजन कंपाउंड जो कि आइसो इलेक्ट्रॉनिक होगा to the C L O negative, उसके लिए आप लोगों ने क्या करना है, इनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को ऐड कर लें या फिर इनके जो ओवरऑल इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको ऐड कर लें, यानी कि इनके एटॉमिक नंबर्स को ऐड कर लें। दोनों में सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। तो ऑक्सीजन का होता है एट, एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आया तो नौ हो गया, तो नौ की जगह पर हम फ्लोरीन लगा लेंगे। तो ऐसे आपको कोई भी आयन यहाँ से पूछा जा सकता है कि इसके आइसोइलेक्ट्रॉनिक कौन सा आयन है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने एक P ब्लॉक के एमसीक्यूज़ की पूरी सीरीज़ बनाई हुई है, वो आप लोगों ने ज़रूर सुन लेनी है, उसमें ऐसी सभी प्रॉब्लम्स आपकी हो जाएंगी। बाद में हमने यहाँ पर कुछ क्लोरीन की, की रिएक्शंस बताई हुई हैं। तो इसमें से जो हमारी सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वो क्या है कि एक तो हम यहाँ पर aqueous solution of the chlorine को क्या कहते हैं, क्लोरीन वाटर। ठीक है, क्लोरीन वाटर का जो येलो होता है कलर, वो अगर हम उसे, अ, अगर हम उसे रखते हैं तो वो धीरे धीरे उसका जो येलो होता है कलर वो रिमूव हो जाता है। ठीक है, क्योंकि उसमें H C L O and H C L form हो जाते हैं। ठीक है, और इसके अलावा ये दोनों रिएक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। क्लोरीन की reaction with cold and dilute sodium hydroxide तो क्या क्या बनता है, एन सी एल, अ, सॉरी यहाँ पर एन ए सी एल और N A C L O sodium hypochlorite, और with hot sodium hydroxide N A C L तो बनेगा ही और साथ में बनेगा सोडियम क्लोरेट। ये आप लोगों ने जरूर याद रखनी है, ठीक है। ऐसे ही, अ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ अगर हम इसकी करवाते हैं रिएक्शन ऑफ द क्लोरीन तो वहाँ से बनता है ब्लीचिंग पाउडर। क्लियर है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। क्लोरीन जो है वो in the presence of the water chlorine act as a oxidising agent, ठीक है, एंड ब्लीचिंग एजेंट आल्सो। और इसका ब्लीचिंग जो एक्शन होता है वो इसकी ऑक्सीडेशन पावर के कारण होता है, ठीक है। एंड इसका ब्लीचिंग एक्शन क्या होता है यहाँ पर परमानेंट होता है, ठीक है। तो ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। क्लियर है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। क्लोरीन के साथ कुछ पॉइजनस, अ, यहाँ पर गैसेस बनाई जाती हैं, उनके आप लोगों ने नाम याद रखने हैं, that is the phosgene या फिर, अ, एक और बनाई जाती है that is the, uh, tear gas, ठीक है। C C L three N O two, ये भी एग्जाम में बहुत बारी पूछा गया है, ठीक है। इसके बाद कुछ एच सी एल के बारे में इंपॉर्टेंट है पॉइंट्स, ठीक है, कि एच सी एल की रिएक्शन विद आयरन होती है तो वहाँ से F E C L two और हाइड्रोजन बनती है, ठीक है। और इसके अलावा इसके साथ हम बना सकते हैं एक्वा रेजिया, वो क्या होता है थ्री रेशो वन में, अ, वहाँ पर एच सी एल और एच एन ओ थ्री का मिक्सचर जो कि गोल्ड और प्लेटिनम जैसे मेटल्स के साथ भी रिएक्ट कर जाता है, ठीक है, उनको भी अपने बीच डिसोल्व कर लेता है। और इसके कुछ ऑक्सो एसिड्स बनते हैं, ठीक है, तो फ्लोरीन का सिर्फ एक ही ऑक्सो एसिड बनता है, ठीक है। एंड यहाँ पर acidic strength decreases as electronegativity decreases, तो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा यहाँ पर एच सी एल ओ, उससे वीक होगा एच बी आर ओ, उससे वीक होगा एच आई ओ, ठीक है। ये बहुत बार ही पेपर में पूछा गया, याद रखिएगा। अगर सेम हो हेलोजन बट ऑक्सीजन एटम्स हो ज़्यादा, तो, तो जिसके पास जितने ज़्यादा ऑक्सीजन एटम्स है जैसे H C L O four, वो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। तो ये ऑर्डर आप लोगों ने याद रखना है, this is very very important one. Clear है, ठीक है। तो इसके अलावा इनकी कुछ स्ट्रक्चर्स हैं यहाँ पर बनाई हुई है, आप लोग खुद यहाँ से ड्रॉ कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल सी इनकी स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा ग्रुप नंबर 18, ठीक है। तो, तो ग्रुप नंबर 18 में क्या होती हैं, that is the noble gases, ठीक है। नोबल गैसेस हमारे पास हैं that is the helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. इनके एटॉमिक नंबर आप लोग याद रख सकते हैं। इनका तो वैलेंस शेल होगा कंप्लीट, तो N S two N P six आ जाएगा, ठीक है। So now due to the stable electronic arrangement in the, in these substances they have no tendency to gain और लॉस इलेक्ट्रॉन, ना तो वो इलेक्ट्रॉन करेंगे लॉस ना गेन।
Noble gases are inert, they have high ionization enthalpy, zero और large positive electron gain enthalpy, क्योंकि उनको इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, so therefore electron gain enthalpy zero होगी या फिर लार्ज पॉजिटिव वैल्यू होगी। They are monoatomic gases, वो हमेशा ही मोनोएटॉमिक रहती हैं, दो एटम आपस में अटैच बिल्कुल नहीं होंगे, ठीक है। And there are weak van der Waals forces between the atoms of the noble gases, therefore they are, uh, therefore they have very low melting and boiling point. इनके, इनके मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी लो होते हैं क्योंकि उनके अंदर काफ़ी वीक अट्रैक्शंस होती हैं, ठीक है। तो, अ, अगर किसी कंपाउंड का सबसे लो बॉइलिंग पॉइंट है that is कि यहाँ पर हीलियम का होता है, तो इसका कितना बॉइलिंग पॉइंट है, that is 4.2 kelvin. तो सबसे लो बॉइलिंग पॉइंट है यहाँ पर हीलियम का, ठीक है। So these are not easily liquefied, क्योंकि इनके बीच इंटरमोलिकुलर फोर्सेस बहुत वीक हैं, तो इसलिए इनको गैस से लिक्विड बनाना काफ़ी, अ, यहाँ पर होता है, डिफिकल्ट होता है, ठीक है। क्लियर है। Noble gases are not very reactive क्योंकि उनकी स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होती है, उनकी हाई आयनाइजेशन एंथैल्पी होती है और उनकी जीरो और पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होती है। क्लियर है। तो ये रीजंस है इनके, ये बात आप लोग याद रख सकते हैं। अब देखिए क्या होता है कि नील बार्टलेट ने ऑक्सीजन की रिएक्शन करवाई थी प्लेटिनम फ्लोराइड से, तो ये बना था कॉम्प्लेक्स। फिर उसने सोचा कि जो जीनोन है और जो ऑक्सीजन है इनकी आयनाइजेशन एंथैल्पीज सेम होती हैं O2 और जीनोन की, तो उसने जीनोन की रिएक्शन करवाई तो उसका भी कंपाउंड बन गया। तो तो हमने सबसे पहला जो इनका बनाया था कंपाउंड वो था जीनोन का कंपाउंड, वो नील बार्टलेट ने बनाया था क्योंकि इसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑक्सीजन के साथ सेम होती है, ठीक है, इसलिए ये भी पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। सो सिर्फ जीनोन ही कंपाउंड बनाती है और वो भी सिर्फ ऑक्सीजन एंड फ्लोरीन के साथ बनाती है, क्योंकि जीनोन की आयनाइजेशन एंथैल्पी लो होती है। इससे आगे आती है वैसे रेडॉन गैस, बट वो, वो है रेडियो एक्टिव, इसलिए हम उसे यूज़ नहीं करते, तो सिर्फ जीनोन तक ही हमने बनाकर देखे हैं कंपाउंड्स, ठीक है। अ, जो इससे जो ऊपर वाली गैस है that is the krypton, उसका भी, उसके भी एक दो कंपाउंड्स बन जाते हैं, जै-, अ, जैसे कि सी, अ, जैसे कि के आर एफ टू, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर जीनोन के कुछ देखते हैं कंपाउंड, जैसे कि x C F two, xenon के कुछ फ-, अ, बनते हैं फ्लोराइड्स। तो एक्स सी एफ टू की स्ट्रक्चर याद रख लीजिएगा, इसके पास होते हैं 3 लोन पेयर्स, तो सबसे ज़्यादा इसके पास होते हैं 3 लोन पेयर, और इसकी शेप कौन सी बनेगी, that is the linear shape. इसको बनाने के लिए कुछ रिएक्शंस बताई गई हैं, ये भी आप लोग जरूर रीड कर लेना, अगर, अगर एग्जाम को डिफिकल्ट बनाना हो तो रिएक्शंस आ सकती हैं, ठीक है।
तो ऐसे होता है एक्स सी एफ फोर, उसकी भी कुछ रिएक्शंस हैं और इसकी साथ में है स्ट्रक्चर, ये भी स्ट्रक्चर तो आप लोगों ने ज़रूर करनी है, स्ट्रक्चर एंड शेप का नेम, ठीक है। फिर आता है एक्स सी एफ सिक्स, तो, तो यहाँ पर एक्स सी एफ सिक्स की हाइड्रोलाइसिस याद रख लेना, ये हमने इसकी की है यहाँ पर कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस, इसकी पार्शियल हाइड्रोलाइसिस भी आ सकती है, तो ये इसकी स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो ये रिएक्शन जरूर कर लेना, इस पर मैंने ऑलरेडी स्टार बनाया हुआ है, ठीक है। इसके बाद इसके कुछ ऑक्साइड्स आते हैं, जैसे कि X C O three and X C O four, इनकी स्ट्रक्चर्स भी आप लोगों ने जरूर करनी है। फिर इसके कुछ ऑक्सीफ्लोराइड्स आते हैं, ठीक है। ऑक्सीफ्लोराइड्स में ये इसकी एक रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसकी पार्शियल हाइड्रोलाइसिस एक एच टू के साथ रिएक्ट होता है तो एक्स सी ओ यहाँ पर एफ फोर बनता है। अगर टू एच टू ओ के साथ हो तो X C O two F two भी यहाँ पर बन सकता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। तो ऐसे इसकी हाइड्रोलाइसिस की कुछ रिएक्शंस होती हैं और इनकी स्ट्रक्चर तो सभी की ही आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आप लोगों ने ज़रूर याद रखनी है, ठीक है। तो ये यहाँ पर दी हुई है इसकी रिएक्शन, आगे बाद में हो जाती है X C O two F two में, ठीक है। तो ये था आपके लिए P block का पूरा चैप्टर हो गया है आपका इस वीडियो में। तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कर दें ताकि सभी का ही P block चैप्टर अच्छे से हो जाए। अगर आपको इस यूनिट के नोट्स चाहिए तो आप हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, आप हमारा चैनल ज्वाइन कर सकते हैं on the Telegram, same name है gtc tuition, वहाँ पर आप लोगों ने सर्च करना है, वहाँ पर आप लोगों को सब कुछ मिल जाएगा और आगे के लिए भी आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। Thanks for watching this video.